हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए एक और रोड सीरीज़ का जो मैच रहने वाला है, क्योंकि पहला मैच जो था लाइक जो हमने कल वीडियो बनाई और तरीके से तो फोर्थ मैच था वो, बट अपने लिए पहला आप लोगों ने लाइक काफ़ी ज़्यादा उसको पसंद किया कि कैसे लाइक प्लेयर्स का बताया, योहान बोथा जैसे हो गए कि लाइक जैसे मैंने बोला था आपको ग्रैंड लीग में तो एकदम मस्ट, यहाँ पर भी आपको लिख कर बताया था कि भाई captain vice captain Johan Botha होना चाहिए आपका ग्रैंड लीग में, मस्ट है, और वैसा ही उसने कुछ परफॉर्मेंस भी करके दिखाया। तो कैसे कुछ प्लेयर्स रहेंगे आज के मैच के लिए, क्या डिफरेंशियल है। डेफिनेटली श्रीलंका आपने पहला मैच उनका देखा होगा, बट वापस से वैसा परफॉर्मेंस दिखेगा क्या? एंड यहाँ अगर सामने से बात की जाए इंग्लैंड लेजेंड्स की, तो उनकी डेफिनेटली बॉलिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको बता दूँ, बट बैटिंग में कहीं ना कहीं कुछ झोल हो सकता है। तो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे इस वीडियो में एक एक करके, तो वीडियो को आपको पूरा आखिर तक देखना है एंड पूरी वीडियो देखोगे ना तभी आपको विन करने में जो है यहाँ से मदद मिल पाएगी, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल पाएगी। एंड अगर आपको चैनल पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। साथ ही साथ एक और काम आप बढ़िया कर सकते हो, वो क्या है कि आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से जाके Telegram Channel को ज्वाइन जरूर कर लेना। काफ़ी सारी अपडेट्स है, टीम से सब चीज़ें मैंने वहाँ पर पोस्ट की हुई है, तो बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करनी है। अब चलते हैं अपने मैच के ऊपर। देखो मैच की बात करूं, England legends versus Sri Lanka legends के बीच में मैच रहने वाला है, Green Park Kanpur, match number पाँच। अब आते हैं अपने वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। वेन्यू की बात की जाए तो देखो पांच मैचेस और कहीं ना कहीं डोमेस्टिक भी है, इसमें मैंने एक इंक्लूड कर दिया कल वाला मैच, जो कि चेज करते वक्त टीम बड़ी आसानी से जीत रही है, तो वैसा ही ग्राउंड है। बट न्यूजीलैंड ने थोड़ा सा चोक किया, उनका लाइक टॉप ऑर्डर बिल्कुल फेल रहा, जिस वजह से इतना बड़ा स्कोर वो नहीं बना पाए। बट अगर आपने सेकंड बैटिंग वाली टीम को देखा होगा तो भाई विकेट्स गिर ही नहीं रहे थे, बैटिंग कितनी आसान थी, तो वैसे ही है पीछे जहाँ पर बैटिंग जो है काफ़ी ज़्यादा आसान है। वन सिक्सटी के तकरीबन इनका एवरेज स्कोर है। अब आते हैं श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन के ऊपर। अब देखो दो चीज़ें हैं कि श्रीलंका लाइक वापस से वैसा ही परफॉर्मेंस यहाँ से करके दिखा सकती है क्या, और जैसा उन्होंने अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया करके दिखाया, दो सौ से ऊपर का स्कोर रख दिया, उसके बाद में टीम को लाइक ऑस्ट्रेलिया की टीम को इन्होंने लाइक एक सौ अस्सी पर ही रोक दिया। तो देखते हैं आज के लिए वैसी रहेगी क्या। देखो दिलशान मुनावीरा और तिलकरत्ने दिलशान, डेफिनेटली दिलशान के बारे में आपको पता होगा, तिलकरत्ने दिलशान के ऊपर एक अच्छा allrounder, world class world class batsman, T twenty का एकदम मजा हुआ खिलाड़ी, बिल्कुल एक अच्छा पिक है, टीम में मिस करने लायक प्लेयर है ही नहीं। अब जिन लोगों को दिलशान मुनावीरा का नहीं पता है ना, एक तो श्रीलंका की टीम अकेली ऐसी टीम लगती है जिसमें इतने सारे ना एक तरीके से देखा जाए तो यंगस्टर्स भरे हैं। अब यंगस्टर्स का मेरा मतलब है तीस से पैंतीस वाले, ठीक है, बीस पच्चीस वाले मत समझ लेना, तीस से पैंतीस वाले। चाहे हम यहाँ से देखो आ, दूसरे प्लेयर्स को देखते हैं, चमारा सिल्वा, चतुरंगा, दिलशान मुनावीरा हो गए, ठीक है, और भी काफ़ी सारे जैसे इसुरु उडाना, ये भाई बत्तीस साल का ही है, इसको लेजेंड्स लीग खिला रहे हैं, रिटायर्ड हो चुका है इसीलिए खिला रहे हैं, बट क्यों। उसके बाद में नुआन कुलासेकरा देख लेते हैं हम, जीवन मेंडिस, तो मतलब काफ़ी सारे यंग प्लेयर्स हैं जिनकी बॉलिंग में अभी भी ना वो एक धार देखने को मिलती है जो उनकी पहले थी, जैसे नुआन हो गए, इसुरु उडाना तो अभी छोड़ा है भाई, इतना शायद I think एक साल हुआ या कुछ महीने हुए इसको छोड़े हुए क्रिकेट, तो वही चीज़ है।
तो सबसे एक स्ट्रॉन्ग टीम यहाँ पर जो लीजेंड्स लीग में लाइक है ना, वो ये है रोड सीरीज या लीजेंड्स लीग जो भी आप बोलो, ठीक है। आ, मैं लीजेंड्स लीग बोलता हूँ पर्सनली। तो यहाँ पर अगर देखा जाए ना तो सबसे एक स्ट्रॉन्ग टीम है एंड इनकी बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है श्रीलंका की। दिलशान मुनावीरा काफ़ी ज़्यादा टी ट्वेंटी का एक अटैकिंग बैट्समैन है। श्रीलंका की इंटरनेशनल टीम में इसको उतना ज़्यादा मौका नहीं मिला, बट जब डोमेस्टिक खेला, फ्रेंचाइजी खेला, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा। और पहले मैच में आपने देख ही लिया, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बेटर है, दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया बैट्समैन है टी ट्वेंटी के, तो बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। कैप्टन वाइस कैप्टन अगेन आप अगर इसको करना चाहो तो कर सकते हो, ना करना चाहो तो मत करना। आपको एक रीज़न भी बताऊंगा, लाइक इंग्लैंड की टीम से एक बॉलर है जो आउट करके जा सकता है इनमें से किसी एक को। उसके बाद में Upul Tharanga last match last season जो रहा था ना, बहुत बढ़िया बैटिंग करके दिखाई थी इसने, रन बहुत ज़्यादा भर के बनाए थे एंड टॉप थ्री डेफिनेटली इंपॉर्टेंट आपके लिए बनने वाला है श्रीलंका की तरफ से। कहीं भी नहीं जाने चाहिए तीन प्लेयर तो आपकी टीम से। सबसे पहले टीम बनाने जाओ, ये तीन अपनी टीम में रख लेना, ठीक है, क्योंकि ये बिखरे तो समझो टीम बिखरी, सीधा है श्रीलंका का मेथड। उसके बाद में चतुरंगा डी सिल्वा डेफिनेटली एक ठीक ठाक सा प्लेयर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालता है, लेफ्ट हैंड बैटिंग करता है, ले सकते हो अगर आपको लेना है तो कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। उसके बाद में इधर से चमारा सिल्वा है, राइट हैंड बैट्समैन। अब चमारा सिल्वा का ना कहीं ना कहीं बैटिंग ऑर्डर उतना ज़्यादा मेरे को कंफर्म लगता नहीं कि कहाँ ये बैटिंग करेगा, ठीक है, तो इसी वजह से मिस करके आप चल सकते हो। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा डाउटफुल है इस प्लेयर का, बट अगर आप जब प्लेइंग इलेवन में देखो आपको पता चले कि अगर ये खेल रहा है चार या पाँच नंबर पर तो लेने का रिस्क ले सकते हो, अदरवाइज चतुरंगा डी सिल्वा ठीक है अपने लिए। उसके बाद में ईशान जयरत्ने हैं, right hand batsman, right arm medium, ठीक ठाक बैट्समैन है, बाकी अगर मिस करना है तो कर सको, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में असेला गुनारत्ने, अब चाहे देखो तुम असेला गुनारत्ने को देख लो, ये भी अभी रिसेंटली रिटायर्ड हुआ होगा, इसका मेरे को एग्जैक्टली पता नहीं है कब रिटायर्ड हुआ, बट डेफिनेटली मैंने इसको काफ़ी खेलते हुए देखा है, ठीक ठाक प्लेयर है, डिसेंट है, बैटिंग थोड़ी सी ऊपर करेगा, इतना नीचे मैंने लिखा हुआ है, यहाँ इतना नीचे नहीं आएगा बैटिंग करने, डेफिनेटली बैटिंग करता हुआ आपको चार या पाँच नंबर पर ये दिख जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको ग्रैंड लीग में इसके ऊपर रिस्क लेना हो, as a captain vice captain करना हो तो कर सकते हो, बट जब इसको अगर आप कैप्टन करो ना तो आप किसी एक ओपनर को छोड़ देना उस केस में। बाकी इसुरु उडाना है डेफिनेटली, ये भी लाइक राइट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म मीडियम ये डालता है, अच्छा बॉलर है, टी ट्वेंटीज़ में भी लाइक इसने काफ़ी अच्छा किया था अभी रिसेंटली में श्रीलंका की तरफ से, बट रिटायरमेंट पता नहीं क्यों ले लिया इतनी जल्दी, बट डेफिनेटली मस्ट पिक आपके लिए रहने वाला है। पहले मैच में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आया इसकी तरफ से, बट इसका मतलब ये नहीं कि आगे के मैचेस में नहीं आएगा, आने वाला है बढ़िया, और इस मैच में आ सकता है, कहीं ना कहीं एक दो विकेट की उम्मीद आप लगा सकते हो इसुरु उडाना से। बाकी नुआन कुलसेकरा एक काफ़ी नई बॉल के साथ में कमाल कर सकता है, पुरानी बॉल के साथ में चाहे मार पड़े नुआन कुलसेकरा को, बट नई बॉल के साथ में जहाँ तक मैं मानता हूँ काफ़ी अच्छा काम यहाँ से जो करके दिखा सकता है नुआन कुलसेकरा, तो डेफिनेटली एक अच्छा पिक आपके लिए रहेगा। उसके बाद में Jeevan Mendis right arm leg break है, स्पिनर काफ़ी सही है। उसके बाद में इधर से चमिंडा वास है left arm medium but Chaminda Vaas यार थोड़ा सा एक ऐसा है कि लीजेंड बॉलर है लेफ्ट आर्म पेसर बहुत लीजेंड है and legendary type cricketer but अभी इस टाइम पर I don't think so कि टीम में लेने के लिए आपके लिए सही होगा, क्योंकि अपन सोच रहे हैं फैंटेसी पॉइंट्स के हिसाब से। ठीक है एक्सपीरियंस होता तो सबसे पहले फिर इसी इन्हीं को रखते हैं। बट अभी यार फैंटेसी पॉइंट्स अपने को कितने मिल सकते हैं तो चमिंडा वास की तरफ से मेरे को नहीं लगता कि उतनी ये विकेट निकाल कर जा सकते हैं, तो इसे थोड़े कम चांसेस रहेंगे। मेंडिस, कुलसेकरा, इसुरु उडाना आपके लिए ज़्यादा बेहतर पिक बनते हैं, उसके बाद में टॉप थ्री आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो ये कुछ छः प्लेयर्स श्रीलंका की तरफ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन में देखो इसुरु उडाना आपके लिए मस्ट है as a captain vice captain करना। उसके अलावा इधर से उपुल तिलकरत्ने और दिलशान मुनावीरा को करके चल सकते हो अपनी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग में भी ट्राई। बात करते हैं इंग्लैंड लीजेंड्स में, तो डेफिनेटली इधर से आपने जो लोग नए नए क्रिकेट देखना शुरू किया है ना, नए नए फैंटेसी खेलने लगे हैं या फिर जो एटलीस्ट छः सात सालों से फॉलो नहीं कर रहे क्रिकेट को, अभी रिसेंटली में करना शुरू किया, उनको डेफिनेटली इनके प्लेयर्स के बारे में नहीं पता होगा। सबसे पहले बात करता हूँ फिल मस्टर्ड की। लास्ट सीजन ये खेला था, बट इसका भी थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर मैं बोलूँगा कहीं ना कहीं ना थोड़ा गड़बड़ाया हुआ है। अब ये ओपनिंग भी कर सकता है और यहाँ ये मिडल ऑर्डर में भी खेल सकता है। अगर ये मिडल में खेलेगा तो इयन बेल और निक निक कॉम्पटन जो है आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। अब यहाँ से देखो बात करूँ ना इंग्लैंड लीजेंड्स की, तो यहाँ पर टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बहुत प्लेयर्स है। जैसे मतलब टेस्ट में होता है ना टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर चाहिए होता है, तो ये सारे टेस्ट के हैं। चाहे हम मैट प्रायर को देखते हैं, चाहे हम इयन बेल को देखते हैं, चाहे हम निक कॉम्पटन को देखते हैं। निक कॉम्पटन काफ़ी बढ़िया लाइक खेलता था, एलिस्टर कुक के साथ में ओपनिंग करता था इंग्लैंड के टेस्ट टीम में, एंड काफ़ी ज़्यादा सही है, टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स है। तो मे बी ये इतनी जल्दी आपको लाइक इनके बॉलर्स को विकेट नहीं देंगे, इसुरु उडाना, कुलसेकरा, इनको इतनी जल्दी विकेट ना दे, बट मेरे को नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा रन भी जो है इंग्लैंड की टीम यहाँ से बना पाएगी। तो बहुत ज़्यादा रन की एक्सपेक्टेशन मत रखना, चाहिए बैटिंग फर्स्ट करे चाहे फिर ये चेज करे उस केस में। बाकी इधर से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताए तो फिल मस्टर्ड अगर ओपनिंग करता हुआ दिखाई दे तो ले सकते हो, अगर ओपनिंग ना करता हुआ दिखाई दे तो फिर अपना लाइक वाइज जो उपुल थरंगा रहेगा विकेट कीपर सेक्शन में उसको लेकर चलेंगे। अगर उसके अलावा निक कॉम्पटन डेफिनेटली अब रखकर चल सकते हो, इयन बेल से थोड़ी बहुत आप रन, रन्स की उम्मीद लगा सकते हैं। मैट प्रायर ग्रैंड लीग की टीम में एक मस्ट है, ग्रैंड लीग की टीम में जरूर ट्राई करना, उपुल थरंगा को मिस करो या उपुल थरंगा के साथ में कैसे भी ग्रैंड लीग की टीम में आपके लिए एक बेहतर पिक ये बनने वाला है। उसके बाद में है डैनियल मैडी, डिसेंट है, ठीक ठाक है, लेना है लो, नहीं लेना है कोई दिक्कत नहीं है। Same for Dimitri Mascarenhas, right hand right hand batsman है, राइट हैंड मीडियम, बहुत ज़्यादा टी ट्वेंटी दोनों ही बैट्समैन इधर से नहीं खेले, आ, मतलब दोनों ही प्लेयर्स नहीं खेले। रिकी क्लार्क ये आपको रिसेंटली अभी लाइक डोमेस्टिक सीजन में दिखा होगा, कुछ ही महीने पहले मैं बोलूँगा, रिकी क्लार्क डेफिनेटली आपको दिखा होगा एंड काफ़ी सही ऑलराउंडर है, राइट हैंड बैट्समैन है, राइट हैंड मीडियम है। अब उतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस की उम्मीद तो मेरे को थोड़ी कम है इनसे, बट हाँ एक इंपॉर्टेंट प्लेयर आपकी टीम में ज़रूर रह सकते हैं। ये उन प्लेयर में से हो सकता है जो फैंटेसी पॉइंट आपको इंग्लैंड की तरफ से निकाल कर दे देंगे। बाकी उसके बाद में टिम एम्ब्रोस है, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे मैंने लिखा हुआ है, बट डेफिनेटली बैटिंग करते हुए आपको ऊपर दिए दिख सकते हैं। विकेट कीपर है, राइट हैंड बैट्समैन, एक तो ना तीन तीन चार चार विकेट कीपर है इनकी टीम में, चाहे मैट प्रायर की बात करें, चाहे फिल मस्टर्ड की बात करें, चाहे टिम एम्ब्रोस की बात करें, सब विकेट कीपर ही है। बाकी क्रिस ट्रेमलेट लास्ट सीजन अच्छी बॉलिंग की थी, पहले ही मैच में इन्होंने ना लास्ट सीजन का जो पहला मैच रहा था उसमें एक से दो विकेट निकाले थे एंड बॉलिंग काफ़ी सही कर रहे थे। डेफिनेटली आपकी टीम में अगर आप रखना चाहो एज अ बॉलर तो रख सकते हो। अब बात आती है जेड डर्नबैक की। देखो जेड एच आएगा यार ये जेड डर्नबैक ने ना काफ़ी जल्दी रिटायरमेंट ले लिया था और चाहे टीम से बाहर हुआ उसके बाद में लिया, बट डेफिनेटली एक ना मैं बोलूँगा कि काफ़ी अच्छा बॉलर है। इंग्लैंड की एक प्राइम टीम में हुआ करता था, एक अपने लाइक करियर के पीक में बहुत बढ़िया बॉलिंग की है इसने एंड लाइक डेफिनेटली एक अच्छा बॉलर आपके लिए रहने वाला है। और ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा लाइक एक एज हो गई है कि पचास पे पहुंच गया, भाई बंदा तीस पैंतीस के करीब है, सॉरी पैंतीस पैंतीस से चालीस के करीब है, तीस का तो नहीं है। तो डेफिनेटली एक अच्छी पेस के साथ में बॉलिंग करता हुआ दिख सकता है। और लास्ट टाइम जो दिलशान और मुनावीरा ने और तिलकरत्ने ने लाइक तिलकरत्ने दिलशान ने जो रन्स बनाए थे ना, उतनी ज़्यादा खास बॉलिंग नहीं थी ऑस्ट्रेलिया की, बट यहाँ पर बॉलिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहने वाली है, चाहे फिर मैं जेड डनबैक की तरफ से बात करूँ, चाहे ट्रेमलेट, चाहे इधर से रिकी क्लार्क, ठीक है। तो बॉलिंग काफ़ी सही रहने वाली है, स्पेशली ये दो प्लेयर्स की वजह से। आ, तो लाइक एक आप मान सकते हो कि जल्दी विकेट जाने के चांसेस थोड़े से हैं। तो ग्रैंड लीग में अगर आपको रिस्क लेना है तो बिल्कुल आप वो चीज़ पे रिस्क ले सकते हो, बट स्मॉल लीग में मत लेना। बाकी जेड डनबैक आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में रखकर चल सकते हो, एक से दो विकेट की उम्मीद जरूर रहेगी। सेम फॉर ट्रेमलेट। स्टुअर्ट मीकर देख लेना, राइट आर्म मीडियम है, ठीक ठाक प्लेयर है। बाकी ज़्यादा टी ट्वेंटी वगैरह मेरे को मिले नहीं इन प्लेयर के, आ, तो अगर आपको लेना है तो लो, वरना नहीं लोगे तो भी काम चल जाएगा। सारे तो कैसे ही ले पाओगे, वरना ग्यारह प्लेयर। बात करते हो अपने बेंच प्लेयर्स की, बहुत ही ज़्यादा बेंच प्लेयर्स है इधर से तो लाइक श्रीलंका के, इधर से स्कोफील्ड है, Stephen Parry slow left arm orthodox, Mel है और राइट हैंड बैट्समैन और जेम्स टिंडाल है राइट हैंड बैट्समैन जो आपको इधर से देखने को मिल जाते हैं। बात करें इधर से श्रीलंका लेजेंड्स की, चमारा कपुगेतरा है, सनत जयसूर्या है, इधर से चिंथाना का जय सिंह है, महेला उडवैटा, थिसारा परेरा तक को इन्होंने इंक्लूड किया गया, जो बंदा उस बॉलिंग के अगेंस्ट में ना, उस इंग्लैंड के बॉलिंग के अगेंस्ट में छह छक्के भी मार के दिखा सकता है। बाकी इधर से दिल रुहान परेरा है, कौशल्या वीरारत्ने रहेंगे, दमिका प्रसाद है और रोमेश सिल्वा। तो टीम में बेंच प्लेयर्स मैं बोलूँगा भर के है। हो सकता है चमिंदा वास को रेस्ट दे दिया जाए इस मैच में। अगर चमिंदा वास को उन्होंने रेस्ट दिया तो ये दमिका प्रसाद को जो है टीम में ला सकते हैं, चांसेस है फिर उस चीज़ के। और बात की जाए अपने अब कैप्टन वाइस कैप्टन जो ग्रैंड लीग के लिए रह सकते हैं, बट उससे पहले आप मेरे को बता सकते हो कि आज के लिए तिलकरत्ने दिलशान जो रहेंगे वो कितनी बॉल खेलने वाले हैं। तो ये आपके लिए एक जो है आज का गिव अवे का क्वेश्चन रहेगा, तो फटाफट से आंसर इसका लिख दो। एंड जो गिव अवे के विनर्स आएंगे वो आएंगे इंस्टाग्राम पर, at the rate teams for in Instagram का यूजर नेम है, जाके फॉलो ज़रूर कर लेना, क्योंकि जो गिव अवे के विनर्स वगैरह रहते हैं ना वो आपको वहीं मिलेंगे एंड जब आप जीतोगे तो प्राइस भी आपको वहीं मिलने वाला है, तो फॉलो ज़रूर कर लेना वहाँ पर जाके। बाकी अभी आते हैं अपने वापस से कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर। स्मॉल लीग के देखो कैप्टन वाइस कैप्टन काफ़ी ज़्यादा मैं बोलूँगा सॉर्टेड है इस मैच में। वो क्या है कि एक तो तिलकरत्ने दिलशान एक काफ़ी अच्छे कैप्टन ऑप्शन है जो मोस्टली आपको मिलने वाले हैं, सबसे सेफ भी यही रहने वाला है। लास्ट सीजन रन भी बनाए थे, तकरीबन बारह विकेट भी इन्होंने निकाले थे।
सेकंड वन आप ट्राई कर सकते हो इधर से इसुरु राणा को एज अ वाइस कैप्टन के लिए अगर आप जाना चाहो तो। एंड वाइस कैप्टन के लिए एक इयन बेल भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। एंड एक और नाम आपको मैं बता दूं वो है उपुल थरंगा का, ठीक है। उपुल थरंगा लास्ट सीजन सौ के एवरेज से बैटिंग करके गया था वो बंदा, सौ के एवरेज से। डेफिनेटली एक अच्छा पिक आपके लिए रहने वाला है अगर आप उसको एज अ वाइस कैप्टन जो ट्राई करना चाहो तो। और मोस्टली देखो अगर एक विकेट जल्दी गिर गई ना तो समझ लो कि उपुल थरंगा का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया आने वाला है। तो ग्रैंड लीग में ऐसा रिस्क ज़रूर लेना जब आप उन श्रीलंका में से किसी एक ओपनर को ड्रॉप करो तो Upul Tharanga as a captain के लिए। बाकी ग्रैंड लीग के लिए आप निक कॉम्पटन को ट्राई कर सकते हो, जेड डनबैक को ट्राई कर सकते हो एंड यहाँ पर भी मैंने लिखा हुआ है उपुल थरंगा का नाम। तो ये आपके लिए तीन बेहतर कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकते हैं। बाकी उनको भी ज़रूर ट्राई करना जिनका मैंने दूसरा लाइक जो अदर नाम लिए हैं, कहीं सिर्फ इन्हीं तीन पर आप रुक कर रह जाओ। बाकी अब आते अपनी जो आज के लिए टीम रह सकते हैं। टीम की बात करूँ, उपुल थरंगा को मैंने रखा है and as a vice captain भी मैंने बनाया, क्योंकि देखो जैसे मैंने बताया कि जेड डनबैक जो है वो कहीं ना कहीं शुरुआत में एक विकेट निकाल सकता है, तो उस चीज़ के चांसेस है, तो इसी वजह से मैंने उपुल थरंगा को एज अ वाइस कैप्टन कर दिया। बाकी इयन बेल है, निक कॉम्पटन है, दिलशान मुनावीरा, चतुरंगा डी सिल्वा को रखा है, रिकी क्लार्क और तिलकरत्ने दिलशान है मेरे पास पे। बाकी उसके बाद में कुलसेकरा रहेंगे, इसुरु डाना है एंड then ट्रेमलेट है और इधर से जेड डनबैक। तो टीम वही है जो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन के टाइम पर बताई, क्योंकि देखो मैं भी कुछ ऐसे चेंजेस नहीं करता हूँ ना, जो चीज़ आपको बताऊँगा वही चीज़ यहाँ पर मैंने आपको टीम बनाकर दिखाई है। भाई कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो कैप्टन अपने लाइक सबसे सेफ तिलकरत्ने दिलशान एंड वाइस कैप्टन के लिए उपुल थरंगा के साथ में आपको अगर चेंजेस करने हैं तो आप बिल्कुल नुवान कुलसेकरा लाइक सारी दुनिया का वाइस कैप्टन, बट मैं उतना नहीं जा रहा हूँ, बट अगर आप जाना चाहो तो वाइस कैप्टन कर सकते हो नुवान को। एंड बाकी जो मैंने आपको ऑप्शंस बताए जैसे इयन बेल हो गए हैं, जैसे कि लाइक इधर से इसुरु डाना हो गए, उनको भी आप ट्राई करके चल सकते हो। तो ये तो रहेगी आज के लिए टीम। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना, ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियोस रहती हो बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको कर लेना है Telegram Channel को ज्वाइन, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में। सभी अपडेट, सब टीम, सब चीज़ें आपको वहाँ पर जो है देखने को मिल जाएगी। तो फटाफट से जाके Telegram Channel को ज्वाइन कर लो। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।